आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ पालक पनीर की बहुत ही बढ़िया रेसिपी। कलर आप देख सकते हैं जैसा कि पालक पनीर का होना चाहिए वैसे ही है। अधिकतर हम जब पालक पनीर बनाते हैं तो कलर वैसा नहीं आ पाता है। तो आपको रेसिपी को यहाँ पे मेरा पूरा फुल देखना है ताकि आपको पता चले कि कैसे जो पालक का कलर है वो बिल्कुल उसके कलर के तक रहे। तो आपको वीडियो अगर आप लास्ट तक देखेंगे तो समझ में आएगा। बहुत ही बढ़िया और बहुत ही ईजी रेसिपी बन के तैयार हो जाएगी और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। पनीर एकदम मुंह में घुल जाने वाले होंगे और टेस्ट ऐसा होगा कि आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे करना क्या है, मैंने लिया है यहाँ पे आधा किलो पालक, जिसको मैंने अच्छे से साफ़ करके धो लिया है और इसको मैं डाल रही हूँ एक पतीले में। तो हमें यहाँ पे पालक को करना है ब्लांच। तो ब्लांच यानी इसको हमें थोड़ा सा इसको हमें बॉयल देना है, उबालना है। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच चीनी का। चीनी इसलिए डाल रहे हैं, पहले मैं बता देती हूँ आपको। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ आठ से दस काजू और यहाँ पे दो ग्लास में पानी का डाल दे रही हूँ। चीनी इसलिए डाला है ताकि जो पालक का कसेलापन है और जो इसका कलर है, जो ग्रीन कलर है, वो बिल्कुल वैसा ही रहे। काजू इसको रिच देगा, रिचनेस देगा और उसकी ग्रेवी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो यहाँ पे मैं देखिए पानी में अच्छी तरीके से पालक को भिगो रही हूँ। बस इसको पाँच मिनट ही हमें बॉईल करना है हाई फ्लेम पे। अभी देखिए यहाँ पे ये ब्लांच हो चुका है, उबल चुका है और इसको अब मैं गैस को बंद कर दूँगी और यहाँ पे इसको निकाल लेती हूँ एक जाली पे और इसको मैं एक साफ़ पानी से धो लूँगी। तो यहाँ पे मैं इसको ठंडे पानी में नहीं डाल रही हूँ, इसको मैं डायरेक्ट टैप के नीचे लगा के इसको धो लूँगी पालक को। अब यहाँ पे देखिए दो मैंने लिया है प्याज, यहाँ पे टमाटर है डेढ़ और यहाँ पे चार से पाँच लहसुन है, आधा इंच अदरक है। यहाँ पे इसको मिक्सर जार में डाल के हमें एकदम फाइन पीस के इसको तैयार करना है। तो यहाँ पहले मैं जो सारी जो सब्जियाँ हैं ये डाल लेती हूँ उसके अंदर। इसी के साथ में मसाले भी डाल दूँगी। एक चौथाई चम्मच हल्दी डालेंगे, एक चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, इसी के साथ डालेंगे डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर और यहाँ डाल देंगे हम नमक स्वाद के अनुसार। और यहाँ पे इसको एकदम फाइन पीस के तैयार कर लिया है मैंने। अब यहाँ पे पालक को भी हम पीस लेते हैं। ये देखिए पालक को भी एकदम प्योरे कर लेते हैं अच्छे से। तो मैं दो बैचेस में इसको पीसूंगी। देखिए यहाँ पे पालक भी पीस के तैयार है। कढ़ाई में तेल डाल लेंगे और पनीर यहाँ पे मैंने आधा किलो पनीर लिया है, बड़े-बड़े क्यूब्स में मैंने इसको काट लिया है। इसको हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे ताकि पनीर जो फ्राई करने से इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आ जाता है। अब देखिए यहाँ पे पनीर जो है फ्राई हो गया है और यहाँ मैंने लिया है थोड़ा सा गुनगुना पानी और पनीर को फ्राई करने के बाद मैं डायरेक्ट इस पानी में इसको डालूंगी ताकि जो पनीर का सॉफ्टनेस है ना वो बरकरार रहे। तो आप अगर ऐसा करके बनाएंगे ना, चाहे अगर आप मटर पनीर भी बना रहे हैं तो ऐसा करके बनाएंगे तो आपका पनीर जो है बहुत ही सॉफ्ट रहेगा, एकदम मलाईदार रहेगा, जैसे खाएंगे मुंह में घुल जाएगा। तीन चम्मच तेल डालने के बाद यहाँ पे मैं डाला एक चम्मच जीरा। जीरा का थोड़ा सा हम क्रैकल होने देंगे और यहाँ पे जो हमने मसाला पीस के रखा था वो डाल के इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लेना है। फ्लेम को मैंने अभी लो पे रखा हुआ है, एकदम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और यहाँ पे देखिए इसका कलर कितना बढ़िया आ गया है। अब यहाँ पे मैंने इसको थोड़ा सा ढक के पकाया है ताकि जो है मसाला अपना जो है तेल छोड़ दे। और बस फिर से इसको दोबारा से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और बस यहाँ पे हमारा मसाला जो है बस भुन के तैयार ही है। ये देखिए आप देख सकते हैं जैसे कि मसाला बहुत ही बढ़िया, कलर बहुत बढ़िया आ गया है। अब ऐसा नहीं है कि इसमें अगर हम पालक डालेंगे तो कलर चेंज हो जाएगा। और पालक का देखिए कलर देखिए कितना बढ़िया कलर है, एकदम ग्रीन एकदम जो होना चाहिए बिल्कुल वैसा है। तो बस यहाँ पे हम पालक की जो प्यूरी है सारा निकाल ले रही हूँ मैं इस कढ़ाई में, और थोड़ा सा पानी डाल के भी इसमें निकालूंगी। पहले मैं इसको यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। तो पहले मैं इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। अब यहाँ पे पालक का जो एक्स्ट्रा जो पानी था मिक्सी के जार में वो मैंने डाल के निकाल लिया है। अब देखिए मिक्स कर रही हूँ और कलर आप देखिए कितना बढ़िया कलर है। तो ऐसे ही आपका जो पालक है ना बिल्कुल ऐसा ही बनेगा, ऐसी ही ग्रेवी आएगी। अच्छे से मिक्स करना है इसको। और देखिए जैसे ही मसाले के साथ मिक्स हुआ है थोड़ा तो कलर चेंज होगा ही क्योंकि मसाले के साथ चेंज हुआ है। और अगर अगर आप पालक को अच्छे से पकाएंगे नहीं ना तो वो टेस्ट नहीं आएगा। अब मैं इसको ढक के थोड़ी देर पकने दूंगी अच्छे तरीके से। तो यहाँ पे मैं इसको छः से सात मिनट मैंने लो फ्लेम पे इसको पकने दिया है। और देखिए अब इसका कलर देख सकते हैं वैसे ही है, बस ज़रा सा चेंज हुआ है। और बहुत ही बढ़िया जो है ना इसकी ग्रेवी बनके तैयार होती है पालक की। बस जो मैंने आपको बताया है वो वो आपको बिल्कुल वीडियो को वैसे ही फॉलो करना है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इसमें हम डाल देते हैं पनीर जो हमने यहाँ पे पानी में डाल के रखा हुआ है। तो बस इसमें मैंने पनीर सारा डाल दिया है। और इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच में कसूरी मेथी का पाउडर, तो वो डाल देते हैं इसके अंदर। और इसी के साथ जब कसूरी मेथी का पाउडर हम डाल देंगे तो यहाँ पे मैं डालूँगी गरम मसाला, डेढ़ चम्मच यहाँ पे गरम मसाला डाल दूँगी। लास्ट में डाल रहे हैं, इससे क्या होगा बहुत ही बढ़िया हमारा पालक पनीर बनके तैयार होगा। ग्रेवी भी और इसकी जो है यहाँ पे जो ग्रेवी है रिच हो जाएगी, टेस्ट बहुत ही बढ़िया आ जाएगा पालक पनीर का। और आप कलर देख सकते हैं पालक पनीर का, कितना बढ़िया पालक पनीर का कलर आया हुआ है। बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि ये थोड़ा सा येलो शेड में हो गया है, बहुत बढ़िया पालक पनीर बनके तैयार होता है ऐसे। बस यहाँ पे दो चम्मच देसी घी ऊपर से हम डाल देंगे। देसी घी आप चाहें तो आधा तेल आधा देसी घी में भी बना सकते हैं पालक पनीर, उससे और ज़्यादा टेस्ट बनेगा, बहुत टेस्टी बनेगा। चाहे तो घी में भी बना सकते हैं। तो यहाँ हमारा पालक पनीर बनके तैयार है, देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है देखने में। तो बस यहाँ पे इसी तरीके से आप भी घर पे बना के ट्राई करें और मुझे लगता है कि आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी और हर बार आप इसी तरीके से बनाना पसंद करेंगे। तो बस जो जो चीज़ें बताई है वो वो चीज़ें आप ज़रूर डालिएगा। यहाँ पालक पनीर बनके तैयार है, अच्छे से मैंने एक मिक्स कर दिया है इसको और इसे गर्मा गर्म किसी के साथ भी सर्व करिए, बहुत बढ़िया लगता है खाने में।